अगर आप water motor या कहिए pani ki motor लेने की सोच रहे हैं तो इससे पहले कि आप ऑनलाइन या ऑफलाइन कोई motor जाकर परचेज़ करें, आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, नहीं तो आप गलती कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे water pumps अवेलेबल हैं और अगर इन्हें मैं ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करूं तो कुछ domestic water pumps होते हैं और कुछ एग्रीकल्चर water pumps होते हैं। तो water pump परचेज करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए कौन सा water pump बेस्ट रहेगा, कौन सा पंप आपकी रिक्वायरमेंट को फिल करेगा। इसीलिए मैं आपको तीन बहुत ही अच्छे water pumps के बारे में बताऊंगा और साथ ही मैं उनके अल्टरनेटिव्स भी आपको बताऊंगा, जिससे कि आप इजीली एक अच्छा water pump परचेज कर सकते हैं। और इस video में मैं submersibl पंप को ऐड नहीं करूंगा, इस पर मैं बाद में पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा। इस video में सिर्फ उन domestic water pumps को ऐड किया गया है जो कि आप अपने घर के लिए, garden के लिए, banglow, flate, hotel, इन सब के लिए यूज़ कर सकते हैं। और मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दूँ कि अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और हमें अच्छा लगता है जब हमें पता चलता है कि आप लोग हमारी वीडियोस को इतना पसंद करते हैं, तो बस वीडियो में बने रहिए। चलिए एक और वीडियो शुरू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्रॉम्पटन की तरफ से आने वाली इस वन एच पी की motor से। वैसे वन एच पी की motor ही ज़्यादातर यूज़ की जाती है। एच पी का मतलब होता है हॉर्स पावर, और जितना ज़्यादा हॉर्स पावर होता है motor में उतनी ही ज़्यादा पावर होती है। इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो इसका सक्शन रहेगा अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी फीट्स। सक्शन का मतलब है कि आप कितनी फीट दूर से इस motor के थ्रू पानी खींच सकते हैं। तो मैक्सिमम 20 फीट नीचे से 20 फीट दूर से आप इस motor के थ्रू पानी खींच सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए इसके हेड की, मतलब कि आप कितनी दूर तक पानी पहुंचा सकते हैं, तो इसकी डिस्चार्ज रेट रहेगी मैक्सिमम 150 फीट तक। बट ये डिपेंड करता है कि आप पानी को वर्टिकली लेना चाहते हैं या हॉरिजॉन्टली। बट अगर आप इसे वर्टिकली यूज़ करना चाहते हैं, आप अपने घर की निचली मंजिल से ऊपर पानी पहुंचाना चाहते हैं, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी टू फिफ्टी फीट तक ही यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ग्रेविटी नाम की भी कोई चीज़ होती है, मतलब कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे चार से पाँच मंजिल तक के लिए यूज़ कर सकते हैं। और जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे इसका प्रेशर कम होता जाएगा। वैसे नॉर्मली अगर आप तीन मंजिल तक के लिए इसे यूज़ करते हैं तो ही मैं आपको इसे सजेस्ट करूँगा, अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं। अदरवाइज़ आप ज़्यादा ऊपर के लिए इसे यूज़ करेंगे तो इसका प्रेशर कम हो जाएगा। और इसकी कैपेसिटी रहेगी फोर थाउजेंड लीटर पर आवर, मतलब कि एक घंटे में फोर थाउजेंड लीटर्स पानी ये दे सकता है। एक बहुत ही अच्छी चीज़ इसमें मिलती है कि इसमें नॉइज़ लेवल बहुत ही कम रहेगा। अगर हम इसे कंपेयर करें अदर water pump से, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये फीचर पसंद आएगा, क्योंकि water pump से बहुत ज़्यादा नॉइज़ करते हैं। और इसके अलावा इसमें थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्टर भी दिया गया है। अगर ये motor कभी ओवरलोड हो जाती है तो ये ऑटोमेटिकली उसे कंट्रोल कर लेगी, ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगी, जिससे कि लॉन्ग टर्म में water pump पर कोई बुरा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसके अलावा कुछ और भी फीचर्स हैं जो कि सभी water pumps में कॉमन है, तो वो मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा, जिससे कि मुझे बार-बार नहीं बोलना पड़ेगा और आपको बार-बार नहीं सुनना पड़ेगा। बस आप वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपको एक टिप भी देने वाला हूँ। अगर बात की जाए प्राइस की, तो इसकी प्राइस है अप्रोक्स फोर थाउजेंड रुपीज़। बट क्योंकि प्राइसेस फ्लक्चुएट होती रहती है, कम या ज़्यादा हो जाती है, तो आप प्राइस चेक कर लीजिएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। amazon के best sellers buy links available हैं। लास्ट वीडियो जो हमने बनाई थी उस पर भी आपका काफ़ी प्यार मिला और काफ़ी लोगों ने हमारी बताई हुई मोटर्स को सिलेक्ट किया, उन्हें यूज़ किया और उनका रिजल्ट भी अच्छा निकला।
अच्छा लगता है जब आप लोग इस तरह हमें कमेंट में बताते हैं कि हमारी बनाई हुई वीडियो से आपकी हेल्प हो रही है। इसका अल्टरनेटिव है हेवल्स की तरफ से आने वाला ये सेंट्रीफ्यूगल पंप। क्योंकि ये एक सेंट्रीफ्यूगल पंप है तो इसका सक्शन भी थोड़ा अच्छा रहेगा और इसकी डिस्चार्ज रेट भी थोड़ी अच्छी रहेगी as compare to last water pump. ये भी वन हॉर्स पावर का ही water pump है, थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन भी रहेगा। बट एक और चीज़ अच्छी मिलती है कि इसमें I P fifty four protection भी दिया जाता है, जिसका बेनिफिट है कि अगर motor के ऊपर भी पानी गिर जाता है तो थोड़ी बहुत सेफ्टी यहाँ पर मिल जाती है। वैसे थोड़ी बहुत सेफ्टी तो हर motor में मिलती है, पर यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा सेफ्टी मिल जाती है। और इसी के साथ इसमें स्टील की शाफ्ट यूज़ की गई है जो कि इसे रस्ट से बचाएगी। बट गाइस सबसे अच्छा जो इसका फीचर मुझे लगा वो है इसका high suction and high discharge rate. तो जहां आपको लास्ट motor में 20 फीट तक का मैक्सिमम सक्शन मिल रहा था, वहीं अगर आप इस water pump को कंसीडर करते हैं तो आपको मैक्सिमम सक्शन 25 फीट तक का मिल जाएगा और डिस्चार्ज रेट भी बढ़ जाएगी। बट सिर्फ यहाँ पर फीचर्स ही नहीं बढ़े हैं, प्राइस भी बढ़ चुकी है। इसकी प्राइस रहेगी अप्रोक्स four thousand seven hundred rupees. तो दोनों ही water pumps के बारे में मैंने आपको बता दिया, आपको जो अच्छा लगे आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कंसीडर कर सकते हैं। बट अभी रुक जाइए, अभी वीडियो बाकी है। तो आपको वन एच पी की motor कंसीडर करनी चाहिए अगर आपको तीन, चार या पाँच मंजिल तक पानी पहुंचाना है, या फिर आपको पानी ज़्यादा प्रेशर के साथ चाहिए, आपको कम टाइम में ज़्यादा पानी चाहिए, तो आप वन एच पी की motor कंसीडर कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट है kirloskar chotu। इसके नाम पर मत जाइएगा, ये छोटा पैक बड़ा धमाका है। ये one of the best budget water pump है। इसकी price approx two thousand eight hundred rupees. But जब लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी तब भी मैंने इसे ऐड किया था, जब इसकी price two thousand three hundred rupees something थी, बट अभी इसकी प्राइस बढ़ चुकी है और two thousand eight hundred rupees हो चुकी है। बट प्राइस कम या ज़्यादा होती रहती है, तो आप जब भी वीडियो देख रहे हो तो प्राइस चेक कर लीजिएगा। ये एक ज़ीरो पॉइंट फाइव हॉर्स पावर की motor है। इसका सक्शन रहेगा मैक्सिमम टेन फीट्स और आप इसे मैक्सिमम एटी फीट्स तक पानी पहुंचा सकते हैं। और अगर आप इसे वर्टिकली यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे एक दो मंजिल या तीन मंजिल तक पानी पहुंचा सकते हैं। इसकी कैपेसिटी रहेगी approx two thousand five hundred litres per hour. But इसके अंदर थर्मल ओवरलोड प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। ये एक यहाँ पर कौन सा है, इसका भी एक अल्टरनेटिव है, वो भी हेवल्स की ही तरफ से आता है, zero point five horse power. But क्योंकि ये भी एक सेंट्रीफ्यूगल पंप है तो यहाँ पर भी सक्शन और डिस्चार्ज रेट दोनों ही बढ़ जाती है। इसका सक्शन बढ़कर तेरह से पंद्रह फीट हो जाएगा और डिस्चार्ज रेट भी मैक्सिमम हंड्रेड फीट तक पहुंच जाती है। तो ओवरऑल अगर आपको ज़्यादा दूर पानी नहीं पहुंचाना है तो आपको इस water pump को कंसीडर करना चाहिए। आप इन दोनों में से कोई सा भी water pump कंसीडर कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बट इसकी प्राइस यहाँ पर बढ़ जाती है, इसकी प्राइस रहेगी अप्रोक्स फोर थाउजेंड रुपीज़। तो वैसे तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपको kirloskar chotu के साथ जाना चाहिए क्योंकि वहाँ पर प्राइस काफ़ी कम है। बट अगर सक्शन थोड़ा सा अच्छा चाहिए, आपको डिस्चार्ज रेट थोड़ी सी अच्छी चाहिए, तो फिर आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। वैसे अगर आप फोर थाउजेंड रुपीज़ खर्च कर ही रहे हैं तो फिर आप एक वन एच पी की motor ही ले सकते हैं। चलिए अब थर्ड water pump भी आता है किर्लोस्कर की तरफ से, kirloskar mega fifty four S. इसकी प्राइस है अप्रोक्स टेन थाउजेंड रुपीज़। और इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा क्यों है, इसका रीज़न है इसके हॉर्स पावर। ये एक डेढ़ एच पी की motor है, इसका मतलब है कि सक्शन काफ़ी अच्छा मिल जाता है, तीस से पैंतीस फीट तक का इसका सक्शन रहेगा और डिस्चार्ज रेट भी काफ़ी अच्छी है, वन सेवेंटी फीट तक डिस्चार्ज रेट मिल जाती है।
इसकी कैपेसिटी रहेगी 4000 litre per hour. So guys, overall आपको पहले ये देखना है कि आपको पानी कितनी दूर से खींचना है और कितनी दूर तक पहुंचाना है, उसके बाद आपको एक water pump कंसीडर करना है। और हाँ, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है, हमने इसका कोई अल्टरनेटिव सेलेक्ट नहीं किया है। अब अगर बात करें इसके कॉमन फीचर्स की तो ये मल्टी कलर्स में अवेलेबल है। इन सभी की वारंटी भी है, वारंटी आप मैनुअली चेक कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, उसके थ्रू आप चेक कर लेंगे ईजिली। और एक और अच्छी चीज़ है कि इन सभी water motor का जो कैपेसिटर है वो टर्मिनल के अंदर ही होगा, आपको इस तरह से बाहर निकला हुआ नहीं दिखेगा। और इन सभी में कॉपर वायरिंग यूज़ की गई है, जिससे कि इसका गेज कम हो जाता है और ये ज़्यादा ड्यूरेबल भी होता है। Copper wiring is more durable compare to aluminium. और हाँ, एक और कॉमन चीज़ है कि इन सभी की प्राइस कम या ज़्यादा होती रहती है, तो चेक कर लीजिएगा। अब लास्ट में जाते जाते मैं आपको एक टिप भी देना चाहूँगा कि जब भी आप प्लम्बर से अपनी motor फिटिंग करवाएं या आप खुद करें तो इस चीज़ का खास तौर से ध्यान रहे कि वाटर ड्रॉपिंग नहीं होनी चाहिए। अगर वाटर ड्रॉपिंग होती है तो आपकी motor जल्दी ही ख़राब हो जाएगी और वाटर ड्रॉपिंग रोकने के लिए आप धागे का यूज़ कर सकते हैं। तो आपको वाटर ड्रॉपिंग को अवॉइड करना है ताकि आपकी motor ड्यूरेबल रह सके। चलिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक।